आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Study the following statements and find how many of them are true. यहाँ पे बोला गया है कि चारों स्टेटमेंट को पढ़ने के लिए और जो जो ट्रू है वो हमें बताने के लिए। तो फर्स्ट बोला गया है vast majority of organism are stenothermal. Stenothermal का मतलब क्या होता है? तो ये एक ऐसा टर्म है जो कि ऐसे ऑर्गेनिज्म को मेंशन करता है जिसका narrow range of temperature suitable होता है। नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर को ये लोग सह पाते हैं और उसी को स्टेनोथर्मल कहा जाता है। और मेजोरिटी ऑफ एनिमल्स जो है वो स्टेनोथर्मल ही होते हैं, क्योंकि यूरीथर्मल का अगर बात करें तो ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जहाँ पे वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर का जो कैपेसिटी है या फिर सहने का क्षमता है वो बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन इनका नंबर जो है वो बहुत ज़्यादा लो होता है अकॉर्डिंग टू स्टेनोथर्मल। इसलिए पहला स्टेटमेंट की जगह हम लोग ट्रू लिख लेंगे। नेक्स्ट है जो salt concentration is less than five parts per thousand in land water, तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि सॉल्ट कंसंट्रेशन को हम लोग बेसिकली सैलिनिटी के नाम से जानते हैं और सैलिनिटी जो होता है वो इनलैंड वाटर का, यानी सॉल्ट या फिर सी वाटर का नहीं, जो पॉन्ड या फिर इनलैंड वाटर्स होते हैं जो कि सी के पास ही रहते हैं, उनमें लेस देन क्या होता है कि फाइव पार्ट्स पर थाउजेंड ही रहता है। वहीं अगर सी का बात करें तो वो ट्वेंटी के ऊपर भी जा सकता है। इसलिए नेक्स्ट स्टेटमेंट भी जो है वो भी हमारा ट्रू स्टेटमेंट हो जाता है। थर्ड है जहाँ पे बोला गया है birds have mechanism to maintain constant body temperature, यानी बर्ड्स को क्या बोला गया है होमियोथर्म्स। और होमियोथर्म्स जो है ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स को बोला जाता है जो कि क्या होते हैं कि वार्म ब्लडेड ऑर्गेनिज्म होते हैं। और मैमल या फिर बर्ड्स के साथ साथ अगर बात करें तो मैमल्स जो है वो भी इस रेंज में आते हैं जिनका एक कांस्टेंट बॉडी टेम्परेचर होता है और एनवायरनमेंट के साथ उनका बॉडी टेम्परेचर नहीं चेंज होता है। और जो बॉडी टेम्परेचर बर्ड में पाया जाता है वो अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी डिग्री से फोर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस तक पाया जाता है। इसलिए हम लोग कह सकते हैं थर्ड स्टेटमेंट भी यहाँ पे ट्रू है। नेक्स्ट है जो कि फोर्थ है जहाँ पे बोला गया है success of mammal is largely due to their ability to maintain constant body temperature. तो कांस्टेंट बॉडी होने की वजह से यानी होमियोथर्म्स होने की वजह से इनका जो मेंटेनेंस या फिर जो एबिलिटी टू रिप्रोड्यूस है या फिर हम लोग कह सकते हैं कि जो फूड एनगल्फिंग कैपेसिटी होता है वो क्या होता है, वो बहुत ज़्यादा मेंटेन या फिर स्पेसिफिक हो जाता है। इसीलिए क्या होता है कि हम लोग बोल सकते हैं कि कांस्टेंट बॉडी यानी होमियोथर्म्स होने की वजह से ही इनका लाइवलीहुड या फिर जो लाइफ मेंटेनेंस होता है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है। इसलिए फोर्थ ऑप्शन भी हमारा ट्रू हो जाता है। इसका मतलब चारों के चारों स्टेटमेंट्स यहाँ पे ट्रू है और यही हम लोग लिख लेंगे।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।